बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel CSC guide official और मैं हूं मोहम्मद इरफानुल्लाह, पॉजिटिव एटीट्यूड विद टाइटेनियम थिंकिंग। चल गुरु, मोबाइल की बैटरी आज भी लो है तो इस वजह से बैकग्राउंड वही। पहला क्वेश्चन था, सवालों के जवाबों को आगे बढ़ाते हैं। कल मैं छुट्टी पे था, थोड़ा काम था। मोइज़ अहमद का क्वेश्चन था कि अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। माय क्वेश्चन इज़ दैट कि अगर कोई वेकेशन हो जो है कोरोना वाली, सॉरी वैक्सीनेशन जो है कोरोना वाली, वो ज़रूरी है। मुझे एक डोज लगवाई हुई है बट सेकंड नहीं, तो अगर मेरा कोविड टेस्ट, ये अब वो कोई मसला नहीं अब, बल्कि हाँ जब आपने शायद डॉक्यूमेंटेशन वीज़ा के लिए जमा करानी होती तब आपको लगवानी पड़ती है। तो अगर आपकी अब नहीं लगी हुई तो तब जब आएगा टाइम वो उस वक्त लगवा लीजिएगा, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। अगर ना भी हो तो मेरे ख्याल में अब तो शर्त वो ख़त्म हो जाएगी, उसका इशू नहीं है, लगी हुई है या नहीं। अगर नहीं लगी हुई तो उस वक्त लगवा लीजिएगा। अगर उस वक्त क्या पॉलिसी चल रही है कि डॉक्यूमेंट्स कौन से रिक्वायर्ड होंगे तो वो आ, बाद में होगा, तो don't worry about that. Vaccination का उसका इतना बड़ा वो, वो नहीं है, वो तो चल जाता है। मोहम्मद क्वेश्चन मैं इस वजह से पूरा नहीं पढ़ रहा था कि नीचे आ जाए, क्योंकि वो क्वेश्चन मैंने आंसर बता दिया आपको। मोहम्मद राफ़ आलम का क्वेश्चन था कि ग्वांगचो मेडिकल यूनिवर्सिटी में बता दें मास्टर के लिए फार्मेसी फील्ड सीएससी में अप्लाई करना चाहिए, कैसी यूनिवर्सिटी? ग्वांगचो मेडिकल यूनिवर्सिटी सीएससी के अंडर आती भी है या नहीं, इसका मुझे नहीं आइडिया। वो आप दो सौ नवासी यूनिवर्सिटीज़ में देखें, अगर है तो फिर जो है इसमें मेजर आप यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे जाके, सॉरी सीएससी के पोर्टल पे जाके देखें कौन कौन से हैं, तो वो आप पे डिपेंड करता है कि आप उसमें अप्लाई करना चाहें। उसका मुझे आइडिया वैसे बिल्कुल भी नहीं है कि उसमें क्या सीन है, क्योंकि इसमें से लड़का कोई गया नहीं है अभी तक, मतलब कि जो मेरे जानने वाला हूँ। फराज चौताई के नेम से था कि डुओलिंगो टेस्ट एक्सेप्टेबल है नानजिंग में। नानजिंग में तो वो स्टूडेंट जो है विदाउट आइट्स भी उनका एडमिशन हुआ है, तो वो देख लें, अगर उनकी एडवर्टाइजमेंट पे डुओलिंगो लिखा हुआ है तो आप डुओलिंगो एक्सेप्ट, मेरे ख्याल में उनका नहीं है शायद। अगर आइट्स वैसे लिखा होता है मेरे ख्याल में कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, क्योंकि स्टूडेंट्स को मैं जानता हूँ जिनको विदाउट आइट्स जिनका हुआ था। सना खान राइट्स के नेम से नोटराइज फ्रंट से करवानी है या बैक से? ये नोटराइज डॉक्यूमेंट्स ये फ्रंट पे करवानी होती हैं, जो जहाँ पे आपके नंबर मार्क्स वगैरह लिखे होते हैं front side. Money heist gamers के नेम से सर क्या पासपोर्ट के अलावा फॉर्म फिल होगा सीएससी का? निश्ता नहीं होगा। निशा अंजुम का था चाइना लैंग्वेज सर्टिफिकेट हासिल करने के बाद क्या जॉब हम जॉब हम अप्लाई करेंगे बैचलर के लिए, तो फिर हमारा कोर्सेज भी हमारे कोर्सेज भी लैंग्वेज में ही होंगे या इंग्लिश में? सर्टिफिकेट करने के बाद जब जब हम अप्लाई करेंगे, सॉरी, तो बैचलर वो अगर चाइनीज़ हम कोर्सेज आपके चाइनीज़ में ही होंगे, क्योंकि जब आप कोर्सेज चाइनीज़ में होंगे और उसके बाद आपने एच एस के फाइव भी करना होगा, फोर अगर आप सबमिट करवाते हैं तो इस तरह सीन होते हैं, तो कोर्सेज चाइनीज़ में होते हैं। अच्छा, पता नहीं क्या अली यूसुफ के नेम से था कि sir kindly master in English master in education के लिए कोई वीडियो बना दें या कोई गाइडेंस दे दें, और साथ ये भी बता दें कि उनके लिए इंग्लिश लैंग्वेज सर्टिफिकेट मस्ट है। इंग्लिश प्रोफिशिएंसी चाहिए होता, बाकी वो मेजर स्पेसिफिक मेजर पे वीडियो नहीं बन सकती। एक स्पेसिफिक बिजनेस हो गया या इंग्लिश हो गया, तो वो आपको मैंने वीडियो बना दी थी कि आप कैसे मेजर चेक कर सकते हैं, उसी तरह मेजर चेक करें और प्रोसीजर को फॉलो करें।
मोहम्मद अदनान खान का क्वेश्चन है कि in how many universities can you apply under Shanghai government scholarship जितनी मर्जी यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई करना चाहें कर सकते हैं शंघाई गवर्नमेंट पे। दस या छब्बीस यूनिवर्सिटी या बीस जितनी भी हैं, बीस की बीस में भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मसला ये सबकी फ़ीस है शंघाई मैराटाइम यूनिवर्सिटी को छोड़ के। तो अगर आप फ़ीस अफोर्ड कर सकते हैं तो सब सब में अप्लाई कर रहे हैं। नेक्स्ट है जी भाई मैंने भाई मैं बहुत कन्फ्यूज हूँ थोड़ा कि किस यूनिवर्सिटी में अप्लाई करूँ सी स्कॉलरशिप पे और यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप पे। मेरे पास दो एक्सेप्टेंस लेटर हैं, एक अनोई यूनिवर्सिटी का और दूसरा U E S T C का। मुझे थोड़ा रिसर्च थोड़ा रिसर्च किया है, थोड़ा सर्च किया होगा आपने। U E S T C में यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप जो है वो तकरीबन सेम है, जस्ट वो पंद्रह सौ आर एम बी दे रहे हैं तीन हज़ार की जगह और अनोई गवर्नमेंट को तीन हज़ार पा रही है। अगर आप इन दोनों में से आप पूछें तो अनोई यूनिवर्सिटी जो है इसमें आप सी एस सी के लिए अप्लाई करें, U E S T C में जो है यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करें, क्योंकि ये तीस तीन हज़ार तीस हज़ार जो आपको पर ईयर का दे रहे हैं तो पर ईयर का आप तीस हज़ार कभी कभार ऐसा होता है, ये गवर्नमेंट जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट होती है इनमें वो कहते हैं कि आपको तीस हज़ार आपको सालाना दिया जाएगा। अब रेस्ट ऑफ द फ़ी मतलब कि अगर तो आपकी ट्यूशन फ़ी पैंतीस हज़ार है तो तीस हज़ार स्कॉलरशिप कवर करेगी, अगर पाँच हज़ार आर एम बी जो एक्स्ट्रा पैंतीस सौ मिसाल के तौर पर पैंतीस हज़ार है आपकी फ़ी, तो पाँच हज़ार आपको खुद पे करना होगी, ठीक है। या अगर आप वो कहते हैं आपको तीस हज़ार आर एम बी हम स्कॉलरशिप देंगे पर ईयर का, लेकिन जो आपकी सालाना ट्यूशन फ़ी है आपके मेजर की वो पच्चीस हज़ार है, तो ऊपर वाला पाँच बचेगा वो आपको देंगे। मतलब जितनी फ़ीस वो ये अगर हैं, हाँ अगर तो फी ट्यूशन फ़ी व्यूड है इसके अलावा है और ये तीस हज़ार है और इसको आप बारह पे डिवाइड करके देख लें आपको कितना बनता है, ये एक अलग सिनेरियो हो सकता है। तो इसमें जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट होती है उनमें ये थोड़ा सा एक लोचा होता है, बाकी आ, बाकी सारा काम ठीक है। तो U E S T C में आप यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप अप्लाई करें, अनोई यूनिवर्सिटी में जो है आप अप्लाई करें सी एस सी स्कॉलरशिप पे, दैट्स इट. यूसुफ हारून का क्वेश्चन था कि sir I have acceptance letter and applied on university portal today, so I will get pre admission letter before first January. I, I have acceptance letter and applied on university portal today, so I will get pre-admission letter before 1st January 2024 because it's it is the last date now. I will upload on pre-admission letter in CSC portal if they give me pre-admission letter 1st January. After 1st January, kindly guide me. Uh, अगर आपको एक्सेप्टेंस ये I will get pre-admission letter before 1st January लाजमी नहीं है। अगर आपको यूनिवर्सिटी आपको फर्स्ट फर्स्ट जनवरी जो है लास्ट डेट है, अगर आपको यूनिवर्सिटी एक जनवरी के बाद आपको प्री प्री एडमिशन लेटर देती है तो फिर आपने सी एस सी का फॉर्म विदड्रा करके आपको आपने अपलोड करना है। लाजमी नहीं है कि अगर एक या फर्स्ट जो है जनवरी है उसकी लास्ट डेट है और प्री एडमिशन लेटर बाद में मिलता है तो उसको कोई मसला नहीं है, बाद में आप विड्रॉ करके दोबारा आप अपलोड कर सकते हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटी खुद कह रही है जब हम आपको प्री एडमिशन लेटर देंगे वो चाहे डेडलाइन पड़ी हो या गुजर चुकी हो वो आपने अपलोड करना होता है, उसका मसला नहीं है। जैसे ही आप अपलोड करेंगे आप, आपका स्टेटस चेंज हो जाएगा, pre admission sorry in progress हो जाएगा, तो उसका कोई मसला नहीं है, don't worry about that.
अच्छा बाबर बाबर अली का क्वेश्चन है कि urgent and important please Islamic brother brother university portal online पर सुपरवाइजर नेम्स नहीं आता प्लीज़ उसको छोड़ दें सुपरवाइजर नेम नहीं आएगा। अगर नहीं आता कोई मसला नहीं है ब्लैंक छोड़ दें। वो काफ़ी सारे यूनिवर्सिटी पोर्टल हैं जिनके सुपरवाइजर वो कहते हैं सेलेक्ट या चूज़ करें अपना सुपरवाइजर एडवाइजर नेम लेकिन एडवाइजर के नेम में कुछ शो ही नहीं होता तो वो कोई मसला नहीं है, वो सबका ऐसे होता है मोस्टली कुछ जो है साउथ वेस्ट जाता यूनिवर्सिटी जो है उसमें कुछ प्रोफेसर दो तीन प्रोफेसर हैं तो किसी में एक किस डिपार्टमेंट में एक प्रोफेसर शो होता है, जिस जहाँ से एक्सेप्टेंस लेटर मिला है वो शो नहीं होता तो पर पता करवाने से मालूम हुआ कि मतलब पता चला दोस्त ने फिर अपने सुपरवाइजर से पता किया कि आपका नेम नहीं आ रहा, उसने फिर आप स्कूल से पता किया तो उनको बताया कि ये एक प्रोफेसर का नेम शो हो रहा है तो उन्होंने कहा आप इसी को सिलेक्ट कर रहे हैं तो वो लाजमी नहीं है, अगर तो आ रहा है तो ओके, अगर नहीं आ रहा तो कोई मसला नहीं है, अगर किसी और का आ रहा है प्रोफेसर को इन्फॉर्म करें कि ये आ रहा है, वो आपको यही कहेगा आप उसी को सिलेक्ट करके आगे जाएँ, तो इसका मसला नहीं है, डोंट वरी, आप सबमिट करें, बस प्रोफेसर का नहीं आ रहा नेम आप सबमिट कर दें। शाहिद वजीर का क्वेश्चन था कि इस्लाम वालेकुम अगर एडमिशन हो जाए सी एस सी में तो आप, आप दूसरे कंट्री जा सकते हैं सी एस सी को छोड़ के जा सकते हैं, क्या मसला है इसमें? अगर आप जाना चाहें तो। अगर जैसे हम हैं, अगर हम हमारी किसी और कंट्री में स्कॉलरशिप लगती है तो हम छोड़ के चले जाएंगे, दैट्स इट. क्या है, इन्होंने कौन सा मैं बांध के रखा हुआ है कि आपने नहीं जाना, छोड़ के जा सकते हैं। हाँ, अगर आप कहते हैं कि इसी स्कॉलरशिप किसी और कंट्री में, उस तरह नहीं जा सकते, विजिट करने आगे पीछे जो वो आप जा सकते हैं छुट्टियों वगैरह में अगर आप जाना चाहें तो जा सकते हैं, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। अली अब्बास का क्वेश्चन था कि ये, लेकिन फिर आप जब छोड़ के जाते हैं तो वो फिर आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसा इमेज पीछे बैक में छोड़ के जाते हैं कि उनको कि आप क्यों छोड़ के जा रहे हैं, तो वो आप पे डिपेंड करता है। अली अब्बास का क्वेश्चन था कि रजिस्ट्रेशन करते वक्त कैप्चा एंटर करते हैं तो इनवैलिड कोड एरर आ जाता है। ये सी एस सी का ऑनलाइन फॉर्म ट्राई करें, हो जाएगा, वो थोड़ा बहुत मसला आता है। लड़कों के बन रहे अकाउंट बनाए, कोई इशू नहीं है। यूसुफ हारून का क्वेश्चन था कि sir I got acceptance letter from this university, I have applied, ये साउथ ईस्ट यूनिवर्सिटी है, I have complete all documents required, kindly I first apply university portal और सी एस सी स्कॉलरशिप। पहले आप सी एस सी पोर्टल पर अप्लाई करेंगे, फिर आप यूनिवर्सिटी पोर्टल पर अप्लाई करेंगे। ये साउथ ईस्ट की बात कर रहे हैं, लेकिन साउथ ईस्ट में मैंने वीडियो बनाई थी, आप देखें उसमें मैंने क्या कहा था। ये ना हो उसमें जो है पहले यूनिवर्सिटी पोर्टल पर अप्लाई करना हो या सी एस सी पर, पहले आप सी एस सी का फॉर्म फिल कर दें, उसके बाद यूनिवर्सिटी पे कर दें, कोई इशू नहीं। बरीच दुरानी के नाम से कहा अस्सलाम वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम भाई मुझे थोड़ा गाइड करने के, अगर कंसल्टेंट मुझसे तीन लाख मांग रहे हैं और चाइनीज़ क्लासरूम तक क्या ये कह रहे हैं, चाइनीज़ क्लासरूम तक क्या मैं दे दूँ? ना, नहीं, किसी हालत में किसी कंडीशन में भी नहीं देने। वाइन के नेम एन जी वाइन का क्या है सर, वाइस वीज़ा के लिए मैट्रिक और F S C degree I P C से वेरीफाई होना लाजमी है ना, भी कोई इशू नहीं है, लेकिन करवा बेहतर है करवा के लाएँ। यूज़र के नेम से था कि by reference letter assistant professor के अपलोड कर सकते हैं मास्टर वालों के लिए, एसोसिएट प्रोफेसर या प्रोफेसर हूँ, अगर ना हो तो फिर असिस्टेंट प्रोफेसर, कोई इशू नहीं है। शेड्यूल पहले प्रेफर करें प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर, अगर ना हो फिर असिस्टेंट। शदील के नेम से था कि प्रोफेसर को एक्सेप्टेंस मिला है चंगचो यूनिवर्सिटी से पीएचडी इन मैनेजमेंट, लेकिन प्रोफेसर ने साइन नहीं किए अभी तक। क्या साइन साइन तो ज़रूरी है भाई, प्रोफेसर के साइन के बगैर तो एक्सेप्टेंस लेटर ही वो फजूल है, तो साइन होना लाजमी है। आप दोबारा साइन करवाएं उनसे कि उनको कहें कि इस पे इस पे साइन कर दें, विदाउट साइन जो है ये एक्सेप्टेबल नहीं है। एनी खान के नेम से था कि which university is best for MPhil English and which university offer scholarship for MPhil. बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ है, मैं बेस्ट बेस्ट का कुछ नहीं कह सकता, ठीक है। नेक्स्ट है जी अरसलान मलिक का क्वेश्चन था कि अस्सलाम वालेकुम brother you are doing great. मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरे मुझे फाइव पाँच एक्सेप्टेंस लेटर मिले हैं। uh, मेरा C G P three point one है। U S T C North Eastern University professor add me on WeChat and dean of the department and उसने कहा है कि हेल्प करूँगा एप्लीकेशन में। Hohai University Harbin University of Science and Technology professor add me on WeChat and dean cooperative with me for C S C Chang'an University. इसमें में से किस यूनिवर्सिटी में सी एस सी के लिए मैं अप्लाई करूँ? Major in mechanical major in mechanical है। नॉर्थ ईस्टर्न में हाँ, मैं आप कुछ नहीं कह सकता। यूएसटीसी में तो आप सी एस सी स्कॉलरशिप होगी ना आपकी C S C sorry आंसू स्कॉलरशिप और उसकी यूएसटी स्कॉलरशिप फेलोशिप उसमें तो सी एस सी चली गई। हवाई यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप आ गई, इसमें भी सी एस सी चली गई। मैंने आपको पहले मेरे ख्याल में बताया था चंगन यूनिवर्सिटी जो है इसमें भी जो है आपकी आ, आपकी यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप तो है लेकिन वो डॉर्मिट्री आपको देनी पड़ती है, उसमें ये एक लफड़ा है। चंगन यूनिवर्सिटी में और university Harbin Harbin University of Science and Technology और नॉर्थ ईस्टर्न यूनिवर्सिटी, जहाँ पे डीन है ना डिपार्टमेंट का डीन, उसका नॉर्थ ईस्टर्न यूनिवर्सिटी में आप C S C scholarship apply कर दें, क्योंकि जो है ये इस वक्त सेफ यही लग रहा है नॉर्थ ईस्टर्न यूनिवर्सिटी, तो आप इसमें फिर अप्लाई कर दें सी एस सी के लिए, क्योंकि एक्सेप्टेंस लेटर के हिसाब से अगर देखा जाए तो ठीक है। बाकी Harbin University of Science and Technology में आप देखें अगर उनकी यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप तो है तो उस पर अप्लाई कर दें। छंगन यूनिवर्सिटी में अगर यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप अप्लाई करना है तो कर दें सेफ साइड के लिए, लेकिन छः सौ आर एप्लीकेशन फ़ीस है। बाकी डीन के साथ आप जाएँ नॉर्थ ईस्टर्न यूनिवर्सिटी में, मतलब उसी के साथ अप्लाई करें। फुरकान कहने में ब्रदर प्लीज़ प्रैक्टिकल देखें, दिख, दिखा दें एक मिनट के लिए कि हैट का रिज़ल्ट कहाँ एच ई सी पोर्टल पे अपलोड करेंगे, क्योंकि मैं एच ई सी पे अप्लाई किया है लेकिन हैट का टेस्ट का रिज़ल्ट अपलोड करने का इसमें हैट का मेरे पास अच्छा चले मैं ये पूछूंगा, एक फ़ीमेल थी उनका हुआ था तो उनसे मैं पूछूंगा कि आपने अपलोड कहाँ पे किया था, तो वो मैं फिर आपको पूछ के बताऊंगा। किड्स टाउन के नेम से था कि भाई जिसे कल एक जैसे कल एक बाजी कह रही थी कि जियोग्राफी के का भी फोल्डर बना बना दें, हमारा पूरा यूनिवर्सिटी ग्रुप अप्लाई कर रहा है, ज़रूरत है सबको। आपका चैनल और वेबसाइट फॉलो करने का बोला है कि आपने भाई का है, अब आप टॉन्ट कर रहे हैं कि कि कि, कि स्टाइल भाई है क्या, स्टाइल भाई है क्या अपने मेजर में कोई अपडेट नहीं वेबसाइट पे। अब अब सब टॉन्ट कर रहे हैं कि कि स्टाइल भाई जियोग्राफी अब मैं क्या कहूँ, मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं कैसे उसमें अपडेट करूँ। अगर मैं अपडेट कर भी दूँ उसमें वेबसाइट में तो आपको फिर मेल्स तो खुद ही करना होगी, फाइंड तो खुद ही करना होगा फिर आपको। चलें मैं अच्छा इसको देखता हूँ जियोग्राफी का। जियोग्राफी आपका पहले ये बताएं किस में आता है, ये सोशल साइंसेज में आता है, तो उसकी उसी हिसाब से फिर मैं सी एस सी के मेजर में जाके जो है फाइंड करूँगा। इंजीनियरिंग में तो ये आएगा नहीं, सोशल साइंसेज में आई थिंक आएगा। तो चलें मैं करता हूँ। अच्छा नीचे है जी डॉक्टर डॉक्टर ऑफ पता नहीं क्या नेम लिखा हुआ है भाई, शंघाई गवर्नमेंट स्कॉलरशिप कब तक ओपन है? पोर्टल के मुताबिक थर्ड मंथ में होनी है और एक एक मुअद्दबाना गुजारिश है कि जूम मीटिंग कर लें एक, ताकि अपना अपना सवाल का जवाब फ़ौरन मिल जाए। हाँ बात तो ठीक है, Twitter स्पेस हमने लास्ट टाइम की थी और मैं सोच रहा हूँ कि या तो यूट्यूब पे लाइव आया जाए या फिर जो है आ, क्या कहते हैं उसे जूम चलें इसको देखते हैं, इसके बारे में भी ऑप्शन अच्छा है। बाकी रही शंघाई गवर्नमेंट की बात, शंघाई गवर्नमेंट का ये डिपेंड करता है हर यूनिवर्सिटी का हर अपने हिसाब से, थोड़ी लेट शुरू होती हैं। आप यूनिवर्सिटी के, मैं इस पर एक वीडियो बनाऊंगा शंघाई गवर्नमेंट पे आने वाले दिनों में, दो तीन दिन में, कि शंघाई गवर्नमेंट पे आपने फॉर्म कैसे फिल करना है और कैसे आपने चेक करना है। तो वहाँ पे जाके आप डेडलाइन शो हो रही होती है बाकायदा, जब आप पोर्टल पे जाते हैं ना तो वहाँ पे शो हो रही होती है कि ये इसकी एडमिशन इसके स्टार्ट हो चुके हैं, तो मैं आपको सारा तरीका बता दूंगा। बाकी ये नहीं है कि तीसरे महीने में शुरू होंगी या स्पेसिफिक कोई डेडलाइन है, इस तरह नहीं है, वो यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है। जैसे I think तोंगी चोंगी यूनिवर्सिटी के एडमिशन स्टार्ट हो चुकी हैं, शंघाई जियाओतोंग के एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं, तो उसमें शंघाई गवर्नमेंट के लिए ऑटोमेटिकली उसके साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। उस यूनिवर्सिटी के लिए शंघाई गवर्नमेंट ओपन है, वो भी सीएससी का जैसा हिसाब है, आप यूनिवर्सिटी के साथ ही उसके एडमिशन स्टार्ट होते हैं। तो उस पर मैं वीडियो में फॉर्म में जाके क्लियर करके बताऊंगा कि आपके कैसे आप चेक कर सकते हैं कि इसका एडमिशन जो है आप इसके ओपन है या नहीं है। नेक्स्ट है जी डॉक्टर वही डॉक्टर पता नहीं क्या है, डॉक्टर ऑफ लाइफोलॉजी पता नहीं क्या है। सलाम भाई, प्लीज़ क्लियर कर दें कि कुछ यूनिवर्सिटीज़ में चाइनीज़ गवर्नमेंट में गवर्नमेंट स्कॉलरशिप लिखा होता है, ये भी सीएससी है या उन गलती से सीएससी वाले चांस मिस हो जाए। You know government scholarship कौन सी गवर्नमेंट, जो चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप होती है ना उस पर लिखा होता है सीएससी स्कॉलरशिप या Chinese government scholarship, Chinese university programme या हाई लेवल ग्रेजुएट प्रोग्राम, तो या सीयूपी लिखा होता है, चाइनीज़ यूनिवर्सिटी प्रोग्राम लिखा होता है, ठीक है, तो इस तरह लिखा होगा। बाकी ये गवर्नमेंट स्कॉलरशिप जो इस तरह लिखी होती है ये उनकी कोई और प्रोविंशियल या और कोई गवर्नमेंट होती है, लेकिन सीएससी होती है उसके साथ चाइनीज़ गवर्नमेंट लिखा होता है लाजमी, ये कोई और है। दाऊद साबर का क्वेश्चन है भाई प्लीज़ अपना कंटेक्ट नंबर, कंटेक्ट नंबर मुश्किल है यार, कंटेक्ट नंबर तो काम खराब हो जाएगा। हानिया आशिक का क्वेश्चन था कि अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, अगर रिसर्च प्रपोजल पे सुपरवाइजर सिग्नेचर ना करे, ये रिप्लाई ना दे और यूनिवर्सिटी की डेडलाइन खत्म होने वाली हो तो विदाउट सिग्नेचर सुपरवाइजर सिग्नेचर और approval approval research proposal upload कर दें या मैंडेटरी है ये supervisor approval approval for PhD proposal approval. आप अगर नहीं कर रहा प्रोफेसर रिप्लाई तो आप अपलोड कर दें विदाउट प्रोफेसर साइन किए हुए। तो जब यूनिवर्सिटी एवेल्यूएशन करेगी उसके बाद जो है वो आपको कहेगी ये साइन नहीं है, आप दोबारा उस वक्त कंटेक्ट कर लीजिएगा उसको, आप, आप उनको भी रिप्लाई कर दीजिएगा यूनिवर्सिटी को कि भाई ये सुपरवाइजर रिप्लाई नहीं कर रहा है इस तरह, तो हो सकता है यूनिवर्सिटी उनसे कॉन्टैक्ट कर ले। हो सकता है ये वैसे ही कभी कभार लिख देते हैं कि भाई मतलब कि उनके यूनिवर्सिटी एडवर्टाइजमेंट पे लिखा होता है कि साइन होना ज़रूरी है प्रोफेसर वो उसके, और साथ ये भी लिखा होता है कि एक्सेप्टेंस मैंडेटरी नहीं है। भाई अगर एक्सेप्टेंस मैंडेटरी नहीं है तो फिर आप ये क्यों कर रहे हैं, कह रहे हैं कि पीएचडी वालों को प्रपोजल प्रोफेसर से साइन करवाना लाजमी है, या तो फिर आप ये लिख दें कि भाई पीएचडी के लिए एक्सेप्टेंस लेटर लाजमी है, मास्टर वालों के लिए नहीं है। वो दोनों के लिए लिख देते हैं एक्सेप्टेंस लेटर इफ़ अवेलेबल या ऑप्शनल, ठीक है। तो ये भी उनका खुला तादाद है उनकी अपनी उसमें, तो ये आप विदाउट उस उसके आप अपलोड कर दें, कोई मसला नहीं है। डैड स्टूडियो के नेम से था कि एच एस के थ्री पर बैचलर फुली फंडेड स्कॉलरशिप मिल सकता है? हाँ मिल भी सकता है आपको एच एस के थ्री पे। वैसे अगर रूल देखा जाए, एक जगह मैंने पढ़ा था और एक जगह कॉल भी की थी, पता नहीं किस जगह सी एस सी को की थी या यूनिवर्सिटी को की थी, उन्होंने कहा था कि ऑफिशियल अगर जो देखा जाए उनकी रिक्वायरमेंट है वो बैचलर के लिए एच एस के थ्री आपके पास होना चाहिए अगर आप सी एस सी स्कॉलरशिप हासिल करना चाहें। अब university C S C H H S K three पे आपको सी एस सी स्कॉलरशिप देती है या नहीं देती, ये एक सवाल है। जैसे चाइना थ्री गॉर्जियस यूनिवर्सिटी थी, उसमें एक बांग्लादेश का स्टूडेंट था, उसके पास 2020 की बात है, एच एस के थ्री था और उसकी जो है सी एस सी स्कॉलरशिप लगी थी। वैसे ऑफिशियली रूल देखा जाए तो मुझे भी यही लगता है एच एस के थ्री के साथ आपको स्कॉलरशिप मिलनी चाहिए। बाकी अब किस्मत। अब फातिमा खान का क्वेश्चन था कि मेरे पास ये एक्सेप्टेंस हैं, काइंडली कर दें। कंप्यूटर साइंस मेजर है, Wuhan Chongqing, Chongqing University of Post and Telecommunication, Chongqing University of Post and Telecommunication तो एक्सेप्टेंस ही नहीं देती। मुझे सूत्रों के अनुसार पता चला था कि वो कहते हैं आप अप्लाई करें, चलें अगर आपको मिल गया तो अच्छा है। Yanshan University, Guangxi University, Shaanxi Normal University, Lanzhou University of Technology, Guangzhou University. Wuhan University में तो सी एस सी मतलब कि इसमें तो सी यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप नहीं है, ठीक है। पहले मैं आपको क्लियर कर दूँ, चोंगकिंग यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप है, Chongqing University of Post and Telecommunication भी यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप है। यनशान यूनिवर्सिटी में आई थिंक इनकी कोई यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप नहीं है। ग्वांगशी यूनिवर्सिटी में भी इनकी सिविल के लिए है मेरे ख्याल में कोई एक आध स्कॉलरशिप, बाकी सबके लिए नहीं है, कोई है भी तो फुली फंडेड नहीं है। और शांसी नॉर्मल यूनिवर्सिटी में भी मेरे ख्याल में यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप इनकी गालिबन नहीं है। लेंचो यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी लुट, मतलब हम लुट एल यू टी, इसमें भी जो है इनकी कोई यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप नहीं है, लेकिन इसमें मेजर मोस्टली चाइनीज़ में होते हैं, ये आप देख लीजिएगा। ग्वांगचू यूनिवर्सिटी की यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप है, ये वही यूनिवर्सिटी है जिसमें मेरा एडमिशन हुआ था 2019 में, ये एक अलग बात है मैं नहीं जा सका था। ग्वांगचू यूनिवर्सिटी की यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप है, ठीक है, और इसमें यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करें। चोंगकिंग यूनिवर्सिटी में भी यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करें, Chongqing University of Post and Telecommunication के लिए भी यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करें। ग्वांग, बस ये तीन में यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप है, वुहान में और यनशान, ग्वांगचू, ये अब डिपेंड करता है कि आप इसमें किस यूनिवर्सिटी किस में जो है आ, करना चाहें। बाकी देखी जाए सी एस सी की बात तो यनशान यूनिवर्सिटी में इसमें मैं कुछ नहीं कह सकता आपको, मुझे इसमें क्योंकि अगर कुछ होता कि यहाँ पर स्टूडेंट्स वगैरह हैं तो वुहान यूनिवर्सिटी में सीट्स होती हैं काफ़ी। वुहान यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर साइंस का स्टूडेंट मुझे याद आ गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उसका मेजर था, ठीक है, तो वो हुआ था उसका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस था मेरे ख्याल में, हाँ। तो अब देख लें आपने क्या करना है। बाकी ग्वांगशी का कुछ नहीं कह सकते, शांसी नॉर्मल का भी कुछ नहीं कह सकते, देख लें अगर इनमें मेजर चाइनीज़ में तो नहीं है तो वो आप क्लियर कर लीजिएगा। बाकी जो है देख लें क्या बनता है, मैं तो कुछ नहीं कह सकता क्योंकि इसमें मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि आपको मैं किसका रिकमेंड करूँ। हाँ मैंने एक लड़के का हवाला दे दिया था, इसमें कंप्यूटर साइंस का सेलेक्ट हुआ था, मास्टर का ही था, तो बाकी आप पे डिपेंड करता है। बाकी प्रोफेसर के साथ कम्युनिकेट करें, जो स्ट्रॉन्ग लगे, जो अच्छा उनके साथ कम्युनिकेशन आपकी अच्छी हो, जो सपोर्ट करना चाहे, आप विलिंग हो, ज़्यादा इंटरेस्टेड हो, तो उसको उसके साथ ही जाएँ, तो वो उसके साथ आप फिर वो करें। इस बार ज़ुबैर का क्वेश्चन था कि अल्लाह आपको भी कामयाबी दे, हम आपके फ्रॉम द वेरी स्टार्ट से फॉलो कर रही हूँ एंड सीन योर जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा, इस बार ज़ुबैर का क्वेश्चन था कि और सर जी के आपका जो आपके फ्रेंड हैं वो वो फार्मेसी का कुछ कर रहे हैं, उनसे पूछ कर भी बता दें, आप बहुत मुश्किल से आगे बहुत मुश्किल से एक्सेप्टेंस मिला है तो चांस लॉस नहीं करना चाहते, ये भी बता दें कि ज़िंदगी में मास्टर इन फार्माकोलॉजी में कितने चांस हो सकते हैं सी एस सी मिलने के।
और नीचे है, चलिए मैं उनसे, वो तो मेरे साथ वाला रूम ही उसका है तो वो तो मसला नहीं है, लेकिन उसका बायोकेमिस्ट्री है, फार्माकोलॉजी मेरे ख्याल में नहीं है। बाकी मैं उसे जैसे नीचे comment master in pharmacology again here sir portal पर चेक कर लिया है, इंग्लिश में है मास्टर। अब मुझे ये नहीं पता चल रहा कि प्रोफेसर को कैसे बोलूँ कि मेरी असिस्टेंट करें, क्योंकि एक्सेप्टेंस लेटर भी आपने भी आपने दिया है। What words should I use that can benefit for me? I have this WeChat as well, his WeChat as well as well as seems fine as he replies me same question. English में अगर मेजर है तो बस फिर अल्लाह का नाम लेके आप अप्लाई करें। बाकी आप उनसे यही कहें, sir professor how many international students got acceptance letter from you this year and हाँ बस यही पूछ लें। जब ये रिस्पॉन्स आ जाए उसके बाद आप पूछें कि how many international students university allowed to you है, इस तरह कुछ भी पूछ लें, ठीक है। मतलब ग्रामेटिकल, अब मैं पता नहीं सही बोल रहा हूँ या नहीं बोल रहा, कैमरे के सामने बैठे हुए जो है अल्फाज के चुनाव में भी जो है थोड़ी सी वो करनी पड़ती है, फिल्ट्रेशन करनी पड़ती है, फ़िल्टर करना पड़ता है, तो वो आप उनसे इस तरह आप पूछ लें, बस सीधा सा पूछ लें, कोई डरने वरने की ज़रूरत नहीं है। प्रोफेसर है कोई, वो वो क्या कहते हैं, बंदे थोड़ी खाता है, तो कोई मसला नहीं। हम हमें लगता है कि प्रोफेसर को रिप्लाई वो क्या कहते हैं वो आ, कुछ कह ना दें, ये वो नहीं, बस थोड़ा सा ये एहतियात करनी है, मैसेज दोबारा ज़्यादा मैसेज नहीं करने, ये ना हो एक मैसेज का रिप्लाई ना हो दूसरे दिन दोबारा मैसेज खड़का दें हम कि भाई है professor what's happening, what's up, you are not replying, I am waiting for your response, blah blah blah. इस तरह नहीं, अगर ना आए रिप्लाई दो तीन दिन दिन के बाद दोबारा पूछ लें तो कोई मसला नहीं है। आप इस तरह पूछ लें आराम से, कोई इशू नहीं है, पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, don't worry about that. Aiman Urdu के नाम से अस्सलाम वालेकुम, is there any scholarship for MBBS students in China? निष्ठा। अच्छा, इसके बाद पता नहीं क्या नेम लिखा हुआ है, दुआ है आपके आपका एच एस के पास हो, जज़ाकल्लाह। अच्छा नेक्स्ट है जी राहबर के नेम था कि अस्सलाम वालेकुम सलाम ब्रो, मैं आपसे ये पूछना था, I got acceptance letter from Jiangsu and North Minzu University. अच्छा आप आगे मज़ीद एक्सेप्टेंस के लिए ट्राई करूँ, डॉक्यूमेंट्स के लिए तैयार करूँ, मज़ीद भी ट्राई करें, डॉक्यूमेंट्स भी तैयार करें। ये दो यूनिवर्सिटी जो हैं इसमें जियांगसू यूनिवर्सिटी की सीट्स लिमिटेड होती हैं और मिंजू यूनिवर्सिटी भी मेरे ख्याल में कोई एक इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी नहीं है, छोटी यूनिवर्सिटी है, तो और ट्राई करें एक्सेप्टेंस के लिए अगर आपको मिलता है तो। इस बात बारे में क्वेश्चन था कि फॉर्म फिल कर लिया है बॉस, मेजर इंग्लिश में है, आप बताएं कि प्रोफेसर जैसे हेल्प कर सकता है इस सिलसिले में, कैसे हेल्प कर सकता है। एक्सेप्टेंस लेटर का एक एज मिल सकता मिलता है जो है पास, तो अब प्रोफेसर को क्या बोलूँ, in what words, how he can help me. आप सी एस सी का फॉर्म और यूनिवर्सिटी फॉर्म उसको सेंड कर दें, professor these are my application form, I already applied for scholarship, so please support my application for scholarship. So बस ये कह के उसका देखें क्या रिस्पॉन्स आता है, जो रिस्पॉन्स आए फिर बताइए, फिर मैं आपको जो है जिसे कहते हैं ना अगली दवाई दूंगा कि आपने कब जो है वो करनी है, वो नेक्स्ट जो जिसे कहते हैं ना वो, अब मैं क्या कहूँ, तो वो आप यूज़ करनी है, ठीक है, पहले आप ट्राई करें। आयशा मकसूद का क्वेश्चन है कि शंघाई गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के लिए एक से ज़्यादा एडमिशन में अप्लाई कर सकते हैं?
यू कैन, बिल्कुल कर सकते हैं। बिलाल अहमद का क्वेश्चन है कि अस्सलाम वालेकुम सलाम, तियानजिन मेडिकल यूनिवर्सिटी पर एक पोस्ट बना दे, वीडियो डाल दें अपनी वेबसाइट पे। मैं पिछली वीडियोज़ में भी आपसे रिक्वेस्ट की थी, please I think admission open हो गए हैं। और अच्छा, जिस यूनिवर्सिटी के एडमिशन ओपन हो गए हो ना, आपको जिस यूनिवर्सिटी के एडमिशन आपको लगता है कि ओपन हो जाएंगे हो गए हैं, या आपने एडवर्टाइजमेंट देखी है, उस एडवर्टाइजमेंट का जो ऑफिशियल लिंक है ना वो अपने कमेंट के साथ पिन कर दिया करें, मतलब पोस्ट कर दिया करें, तो वो मैं उसी कमेंट से फिर जो है वो पोस्ट ले लूँगा और डायरेक्ट जाके पोस्ट बना दूंगा, और वीडियो भी हुई तो हुई तो पॉसिबल वो भी बना दूंगा, ठीक है। इस बार जुबैर के भाई आपकी वीडियोस देखकर वैसे बहुत हेल्प होती जाती है, जज़ाकल्लाह। आयशा मकसूद का नॉर्थ चाइना इलेक्ट्रिक पावर यूनिवर्सिटी को के सी एस सी के अलावा कोई स्कॉलरशिप है, इसकी यूनिवर्सिटी पोर्टल नहीं खुल रहा इसलिए। हाँ, यूनिवर्सिटी पोर्टल नहीं खुल रहा, मैंने इस पर वीडियो भी बनानी थी, यूनिवर्सिटी पोर्टल ओपन नहीं हो रहा, इसका पता नहीं क्या। मैंने इसके स्टूडेंट से किसी को पता करूँगा, ये स्टूडेंट वहाँ पे पढ़ रहे हैं। और बाकी रही इसके यूनिवर्सिटी पोर्टल, यूनिवर्सिटी के इसका यू ये कहते हैं एन सी ई पी यू में क्या कहते हैं उसे, सी एस सी के अलावा कोई स्कॉलरशिप नहीं है। असल में ये जो ये जो ज़बान में लुकनत कह लें या फिर बोलने में जो वो होता है, ये अब मेरा या तो जल्दी बोलता हूँ इस हिसाब से है या फिर ये बाय डिफ़ॉल्ट ही ऐसा है। हाँ, अगर आराम आराम से स्कूल से सुकून से बोलूँ शायद ये ना हो। हाँ, और ये भी है कि ये उर्दू है तो इस वजह से इसमें मैं अटक जाता हूँ। अगर मुझे कोई सराइकी में कोई कहे कि भाषण दो, यहाँ पे ज्ञान पेलना है, तो मैं वो ज्ञान पेल दूंगा, अटूँ अटकूँगा भी नहीं, ठीक है। या फिर पंजाबी में कोई कहे, क्योंकि वो ज़बान यूज़ हो चुकी है, मदर टंग तो उर्दू सराइकी है, ठीक है, तो उसमें तो मैं जो है फिर जिसे कहते हैं ना फट्टे चक देंगे, तो इस वजह से मैं जो है रुकता हूँ बार बार, क्योंकि उर्दू की प्रैक्टिस इतनी है नहीं, है भी सही तो फिर बस बताया, फिर अपनी ज़बान तो फिर अपनी होती है, ये भी उर्दू ही अपनी है लेकिन ये नेशनल है, जो मदर टंग है तो फिर आपको पता है फिर, तो इस वजह से ये इसका आपने ये बर्दाश्त करना है, क्योंकि आओ। नेक्स्ट है जी आयशा मकसूद का क्वेश्चन था कि हनान यूनिवर्सिटी की प्रेसिडेंट्स प्रेसिडेंशियल और प्रोविंशियल स्कॉलरशिप वगैरह अभी नहीं आई, कब आएंगी, आ, आती हैं? इसका स्टूडेंट से पूछूंगा कि कब आती हैं, लेकिन उनकी एडवर्टाइजमेंट देखनी पड़ेगी, हो सकता है स्टार्ट हो गई हो। यूनिवर्सिटी पोर्टल उनका है, वहाँ पे आपने अप्लाई करना होता है मेरे ख्याल में, तो उसकी सी एस सी की भी अपडेट करनी है यूनिवर्सिटी पे भी, उसका अभी टाइम होता है, उसका कोई इशू नहीं है, डोंट वरी। जो इनकी प्रोविंशियल स्कॉलरशिप होती है ना ये हनान गवर्नमेंट की, ये थोड़ी इसकी डेडलाइन भी थोड़ी सी दूर तक होती है, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। शान भुट्टा के नेम ने अस्सलाम वालेकुम सलाम, कितने मिनट की वीडियो बन गई? चौबीस मिनट की। इसको यहीं से आगे करेंगे, चौबीस मिनट की वीडियो बन गई है, दो वीडियो बनाते हैं या तीन वीडियो, कमेंट्स बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में यहीं से सिलसिला शुरू करेंगे, मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।